फिर उसके बाद यह चार हजार से लेकर लास्ट मैंने जो ओडर अभी कंफर्म किया वो था सवा लाख रुपे का और वो भी दो दिन का वाउ चार हजार सवा लाग क्यों पहुंचे हैं तो फिर एक चोटा सा ओडर आया और स्टार्ट किया पहला ओडर जब मेरा खुद का ओडर मेरा था तो वह था दो दिन के वेडिंग सिर्फ फोटो खीच के देना था और चार हजार रुपे में मैंने कंप्लेट किया था मुझे कुछ भी नहीं पता था किस क्या करना है किस तरह से पोर्टेट शूट ऑन दफिल्ट कैसे शूट करते हैं कुछ नहीं पता था लेकिन वह इतने अच्छे अच्छे क्लिक्स थे कि उन लोगों को बहुत अच्छा मैं अभी तक हैसा सोचता था कि विजनेस अगर होता है ना तो लोग मुझे देख आएंगे बराबर मेरी फेस वेलू देखके आएंगे या मेरा काम देखके आएंगे लेकिन वो चीज एक जगा पर है दूसरी चीज है मार्केटिंग जो करनी ही पड़ेगी अगर ज्यादा कि फिफटीन लाक्स चाहिए मुझे उतने कमाने हैं तो मुझे उसके लिए कुछ प्लान करना पड़ेगा अगर में प्लान नहीं कर पाऊंगा तो आज भी मैं वहीं पर ही रह जाओंगा जो पहले कुछ सालों पहले था मुझे मुझे अपने आपको बदलना ही पड़ेगा अगर मुझे आगए जाना है मैं तो नहीं चापाऊंगा सारे सपने सपने रहे जाएंगे तो वहीं खतम हो जाएगा सब कुछ और सब दोलते बस उसी तरह कुछ कर नहीं पाएंगे अभी आपका निलेश अपनी कंपनी को लेके अंबा फिल्म को लेके विजन क्या है और मिश प्लीज खलीज दम कर देंड्गे क्रeуст तो मेरा एक बड़ा अभी तो ट्रींg कह सकते हैं उसे के मुझे मेरा खुद का बड़ा स्टूडियो डालना है जिसमें मेरा एडिटिंग रूम पूरा अलग हो सेक्शन अलग हो वीडियो एडिटिंग का ग्राफिक्स का पूरा अलग हो एक प्रिव्यू रूम बड़ा एक अलग हो और एक मीटिंग रूम कह सकते हो या फिर एक कॉंफरेंस रूम जिसे कह सकते हो व एक साल याने पर मन्थ एक लाख रुपिया मिनिमम अर्ण को इतना टॉट टम एक प्लान किया हुआ है मैंने प्रॉफिक प्रॉफिक उतना करना है फिर सेकेंड येर तक तीन लाख रुपे तक पोहुस्टना है वाव और बाकी के तीन साल जो है उसमें पांच लाख से लेकर फंद्रा लाख तक जाना है अगर क्लाइंट के साथ मेरा मीटिंग हो गया तो बहुत कम चांसिस है कि अब वो ना बुलेगा